हले दोस्तों डिगरीज में आपका स्वागत है दोस्तों लावा की अगर बात करें तो लावा जो 5G जो लॉंच हुआ है यह अभी नया वैरेंट में लॉंच कर रहा है कि जो वैरेंट में है जैसे कि पहले जो 4GB वैरेंट में था अभी यह 6GB वैरेंट में दे रहा है और 6GB के साथ साथ कुछ और इसमें इंबिल्ड कर रहा है जो की आपके सामने है सपोर्ज अगर मैं बात करूं इसके चीपसेट है डिस्पले है डिजाइन के मामल में क्या कुछ इसमें कुछ बदलाओ करेगा यह फिलावा जो ब्लेज 5G है 6GB वरेंड के साथ इसमें क्या कुछ डिफर इसमें सिस्टम है प्रोसेसर की बात करें तो अक्टा कोर मीडिया डिमेंसिटी 707 एनेम प्रोसेसर के साथ है माली जी 57 mc2 जीप्यू से है सेफटी के लिए इसमें साइड माउंटर फिंगर प्री सेंसर है जो कि 4GB रैम के साथ 3GB वर्च्व रैम है तो मिला कि आपको साथ ज अब इसमें देखना यह है कि इसकी प्राइस क्या कुछ होगी 6GB रैम वाले और 128GB के स्टोरेज है और 12,000 रुपे के आसपास में है जहां पर आपको मिल रहा है और ब्लेज लावा ब्लेज प्रो और 5G शायद पूरो नहों लावा ब्लेज 5G का है डिया वेरेंट में नया एडिशन मतलब की 6GB रैम के साथ लाउंच हो रहा है तो यहां पर कुछ पहले के मुकाबले अगर हम देखते हैं तो कुछ थोड़ा बहुत बदलाव नहीं दिख रहा है थोड़ा बहुत है जो कि डिजाइन के मामले में कह सकते हैं फिलहाल आपको सेम सेम चीजे मि मिलने वाली है और यहां पर 5G को रहा है कि हो रहा है कि नहीं हो रहा है लेट लॉंच होता है यह फी कोई अगर रोमर्स आती है तो फिलाल दुस्तों वीडियो यह तक कि यह वीडियो पशस्द धायते है पीज़ब लाइक करना शेर करना मिलता हूं मैंसे नहीं को तक कर लि